नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सबका मेरे इस यूट्यूब चैनल में। आज 12 अक्टूबर 2022 HCL TECH ने अपने Q2 के रिजल्ट अनाउंस किए हैं। तो इस वीडियो में Q2 के रिजल्ट्स डिटेल में एनालाइज करेंगे। सो let's start it. अगर कंपनी का टोटल इनकम अगर इस क्वार्टर में हम देखते हैं तो लगभग 24,922 करोड़ रुपीस का टोटल इनकम क्वार्टर टू में जनरेट किया है। अगर लास्ट क्वार्टर से अगर हम कंपेयर करते हैं तो लास्ट क्वार्टर में लगभग 23,873 करोड़ का इनकम कंपनी ने किया था और इस क्वार्टर में लगभग कंपनी का जो क्वार्टर ऑन क्वार्टर इनकम है हमको इंक्रीज होते हुए दिख रहा है। अगर ईयर ऑन ईयर बेसिस पे अगर हम कंपेयर करेंगे तो लास्ट ईयर में कंपनी का जो टोटल रिवेन्यू था twenty thousand eight hundred twenty thousand eight hundred ninety five crore, तो ये ईयर ऑन ईयर बढ़ के twenty four thousand nine hundred twenty two crore हो चुका है। तो इस तरह से हम क्वार्टर ऑन क्वार्टर भी जंप किया है कंपनी ने और ईयर ऑन ईयर बेसिस पे जो कंपनी का जो रिवेन्यू है वो इंक्रीज होके आया है, हम देख सकते हैं। अगर कंपनी के टोटल एक्सपेंसेस के बारे में बात की जाए तो इस क्वार्टर में कंपनी ने जो टोटल एक्सपेंस है लगभग twenty thousand three hundred thirty eight crore rupees का टोटल एक्सपेंस है कंपनी का इस क्वार्टर का। अगर इसको लास्ट क्वार्टर से कंपेयर किया जाए तो लास्ट क्वार्टर में nineteen thousand five hundred thirty six crore rupees का एक्सपेंस था, जो कि बढ़कर ट्वेंटी थाउजेंड करोड़ हो चुका है। तो क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे एक्सपेंस लिटिल बिट बढ़ चुका है। अगर हम इसको ईयर ऑन ईयर बेसिस पे देखेंगे तो लास्ट ईयर कंपनी का जो टोटल एक्सपेंस था sixteen thousand seven hundred ninety four crore का, जो कि बढ़कर twenty thousand three hundred thirty eight crore का हो चुका है। अगर कंपनी का जो एक्सपेंस बढ़ता है तो इसका जो इम्पैक्ट है, उसका जो नेट प्रॉफिट है और जो नेट मार्जिन है इस पे गिरता है। अगर कंपनी के नेट प्रॉफिट के बारे में बात की जाए तो क्वार्टर टू में कंपनी ने लगभग 3406 करोड़ रुपीस का टोटल इनकम किया है और नेट प्रॉफिट किया है। अगर क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे देखा जाए तो लास्ट क्वार्टर three three thousand three hundred twenty two crore rupees का प्रॉफिट किया था, जो कि इस क्वार्टर में हमको जंप होते हुए दिख रहा है। तो क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे जो प्रॉफिट है वो बढ़ चुका है। अगर on year on year basis पे अगर हम कंपेयर करेंगे तो लास्ट ईयर जो कंपनी का टोटल जो प्रॉफिट था, नेट प्रॉफिट, वो three thousand fifty four crore rupees था, जो कि बढ़कर अभी हो चुका है three thousand four hundred six crore rupees. तो क्वार्टर ऑन क्वार्टर जंप है, ईयर ऑन ईयर बेसिस पे भी आपको जो नेट प्रॉफिट है उसमें आपको जंप दिखेगी।
अगर हम अर्निंग पर इक्विटी शेयर्स की बात करेंगे तो इस क्वार्टर में लगभग जो ईपीएस है कंपनी का 12.89 रुपीज़ का है। अगर इसको हम लास्ट क्वार्टर से कंपेयर करें तो लास्ट क्वार्टर में इसका जो ईपीएस था 12.30 रुपीज़ का था, जो कि बढ़कर हो चुका है 12.89। अगर हम ईयर ऑन ईयर बेसिस पे देखें तो लास्ट ईयर कंपनी का जो ईपीएस था लगभग 12 के आसपास था, जो इस साल में बढ़कर हो चुका है 12.89। तो quarter on quarter basis and year on year basis आपको जो कंपनी का ईपीएस है वो बढ़ते हुए दिख रहा है। सो फ्रेंड्स, मैं आशा करता हूँ ये जो वीडियो है आपको ज़रूर पसंद आया होगा। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया है तो प्लीज़ लाइक शेयर कमेंट्स करना मत भूलिए। इसी तरह की और वीडियो देखने के लिए हमारा चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करें। Thanks for watching our videos. Bye.